नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Vindhya टाइम्स में। हाजिर हुए दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ। बात कर लेते हैं पहली खबर की, जहां सतना जिले में हत्या का सनसनीखेज मामला सामने आया है, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। ऑनर किलिंग का ये मामला प्रेम प्रसंग से जुड़ा हुआ है, जहां एक युवती के भाइयों ने उसके आशिक को पत्थर से कुचलकर मौत के घाट उतार दिया। इस सनसनीखेज हत्याकांड के आरोपियों का खुलासा कॉल डिटेल के जरिए हुआ। पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। घटना 15-16 अगस्त की दरमियानी रात की है। मामला दमोह के सभापुर थाना क्षेत्र के सरैया गांव का है, जहां धर्मेंद्र नामदेव नाम के व्यक्ति की बेरहमी से हत्या कर दी गई। उसके सिर पर पत्थर पटक पटक कर उसे मौत के घाट उतार दिया गया। हत्या के बाद उसकी लाश को सड़क के किनारे फेंककर आरोपी फरार हो गए। युवक और युवती दोनों ही शादीशुदा थे। बताया जा रहा है कि मृतक युवक और युवती के बीच शादी से पहले से ही प्रेम संबंध थे। जानकारी के मुताबिक 15 अगस्त की रात को धर्मेंद्र नामदेव अपनी विवाहित प्रेमिका से फोन पर बात कर रहा था। उस वक्त धर्मेंद्र की प्रेमिका अपने मायके सभापुर थाना क्षेत्र के बधान टोला में थी। उससे फोन पर बात करते हुए उसके दो भाइयों अनिल और राजा ने सुन लिया, जिसके बाद से आग बबूला हो गए और धर्मेंद्र के मर्डर की खौफनाक साजिश रच दी। आरोपी धर्मेंद्र को पहले से जानते थे, लिहाजा किसी बहाने से उन्होंने देर रात धर्मेंद्र नामदेव को सुनसान इलाके में बुलवाया, जहां पत्थर से कुचलकर उसे मौत के घाट उतार दिया। सुबह जब राहगीरों ने सड़क किनारे लाश देखी तो पुलिस को सूचना दी, जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची। बात करते हैं दोपहर तक की दूसरी बड़ी खबर की, जहां वंदे भारत एक्सप्रेस में यात्री के खाने में कीड़ा निकला है। इस पर यात्री ने हंगामा कर दिया है। आरोप है कि उसे दूसरा खाना भी नहीं दिया गया। ट्रेन में सफर कर रहे यात्रियों का कहना है कि वंदे भारत में लगातार ऐसी घटनाएं बढ़ रही हैं। रेलवे को इसकी जिम्मेदारी लेनी होगी। वंदे भारत एक्सप्रेस भोपाल के रानी कमलापति स्टेशन से हजरत निजामुद्दीन जा रही थी। झांसी में सुबह करीब आठ बजे यात्रियों को ब्रेकफास्ट सर्व किया गया। यात्री अभय सिंह सेंगर के फूड पैकेट में उपमा के ऊपर कीड़ा था। यात्री ने इसका वीडियो बना लिया। उन्होंने बताया कि मैं वंदे भारत में ट्रैवल कर रहा था, कीड़ा निकलने पर स्टाफ को बताया, उन्होंने खाना वापस ले लिया। मैं नौ चालीस बजे ग्वालियर उतर गया। उन्होंने तब तक मुझे दूसरा फूड प्रोवाइड नहीं कराया। वहीं आईआरसीसीटी के रीजनल मैनेजर आर भट्टाचार्य का कहना है कि यात्री को दूसरा फूड पैकेट दिया गया है। इस मामले में जांच करके निश्चित ही वेंडर पर सख्त कार्रवाई की जाएगी ताकि इस तरह की घटनाएं दोबारा ना हो। यात्री अभय सिंह ने कहा कि रेलवे का रवैया भी इस मामले में बहुत खराब था। अधिकारियों ने किसी प्रकार की कोई शिकायत मुझसे नहीं ली। मैंने ही जोर देकर उनके शिकायत रजिस्टर में लिखा कि ऐसी लापरवाही लगातार सामने आ रही है। रेलवे वेंडर चेंज क्यों नहीं करता? अन्य यात्रियों ने टीटी से कहा कि रेल मंत्री और अधिकारियों को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बहुत बहुत धन्यवाद।